वेल्कम टू फालकन एक्सल कैडमी मैं हूँ केवल वीजे और मैं आज आपको MS Excel का Lecture No.26 पढ़ाने जा रहा हूँ आज हम बात करेंगे 10 Most Important Function के बारे में Lecture No.25 में मैंने Basic 10 Functions के बारे में पढ़ाया है और जिसका Link मैंने Description में भी दिया हुआ है और उपर आपको I Button में भी इसका Link मिल जाएगा तो इस Lecture के अंदर मैंने आपको 10 बहत्री इन Functions के बारे में पढ़ाना है और यह Formula का Part No.2 है जिसमें हम बात करेंगे Sum If Function के बारे में Sum Ifs के बारे में Count Ifs के बारे में Count Ifs के बारे में Sub Total Function के बारे में Auto Serial Number के बारे में Rant Between के बारे में Percentage, Average और Trim Function के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं Lecture स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह यही कहूंगा कि अगर आज की इस वीडियो से कुछ आप सीख पाएं कुछ आप New Learn कर पाएं तो इस वीडियो को Like और Share जरूर कर दीजेगा क्योंकि आप एक लाइक इस वीडियो को ज़्यादे से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकता है तो स्टार्ट करते हैं आज का Lecture तो सबसे पहला जो Function वारे पास है वो Sum If का है तो इसके लिए मैंने अलग-अलग से यहाँ पे Shades को Add किया हुए जैसे Sum If के लिए मैंने अलग से यहाँ पे राइट किया हुए और हम बात करेंगे यहाँ पे Sum If के बारे में जब हम Sum का Formula अप्लाई करते हैं तो इसमें अवराल जितनी भी Values होती हैं सारी Sum हो जाती है मगर Sum If के अंदर क्या होता है कि हम यहाँ पे If Statement के जरिए यहाँ पे Condition Apply कर देते हैं यहाँ पे एक हम शर्त रख देते हैं कि यहाँ पे यह Value जो हमारे पास है वो इससे बड़ी हो या इसके बराबर हो तो वो ही जमा हो बाकी जमा ना हो तो इसके लिए हमने क्या करना है सबसे पहले Is Equal To Write करते हैं और यहाँ पे हम टाइप करते हैं Sum If Sum If टाइप करने के बाद आपने Shift Bracket Start करनी है और यहाँ पे हम Condition Apply करें कि हमारे पास वो ही Value जमा हो जो 500 या 500 से अबव हैं बाकी कोई Value और जमा ना हो तो इसके लिए हमने क्या करना है यहाँ पे Range देनी है आप देखें हम आरपास Range कहाँ पे आरही है मारपास Column मारपास F है और F का वो कौन सा Cell है जहां से Value स्टार्ट हो रही है F3 जैसे आप देखें मैंने Sum Iflic का और यहाँ पे क्लिक करते हैं Starting Point से आपने Ending Cell तक जाना है उसके बाद आपने यहाँ पे Comma देना है और Comma टाइप करने के बाद फिर आपने Inverted Comma यहाँ पे देना है और Greater Than Shift Greater Than का Sign आपने देना है इस इक्वल टू राइट करेंगे और यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं 500 अब यहाँ पे हम कंडिशन अप्लाई करें कि यह जो हमारे पास रेंज है 100 से लेकर 500 तक यह जो हमारे पास F3 से लेकर F8 तक हमारे पास जो रेंज है इसमें जितनी वैलियू लिकी हैं अगर वो बड़ी हो जाए या बराबर हो जाए 500 के तो वो ही जमा हो बाकी ना हो तो invite, close and bracket close और जैसे मैं अंटर प्रेस करते हैं तो आप देखें कि वो ही वैलियू जमा होंगी जो 500 के एक्वल है या 500 से अबव हैं तो आप देखें कि यहाँ पे 500 यह मरपास हो गया यह 1500 हो गया यह 2000 हो गया और यह 3000 हो गया तो इस्ता से सम इफ का हम greater than के साथ use कर सकते हैं अब हम सम इफ का यूज करने वाले हैं less than के साथ तो यहाँ पे हम इस value को delete करते हैं delete करने के बाद is equal to right करेंगे और यहाँ पे type करते हैं सम इफ bracket शिरू और फिर वैसे हम इसको range देंगे जैसे हमने पहले दी थी फिर इसके बाद comma type करना है shift के साथ inverted comma less than छोटी हो जाए या बराबर हो जाए 500 के तो invite comma close and bracket close और जैसे में इंटर प्रेस करेंगे तीरे के हमारे पास वो values जमा हुई हैं जो 500 के बराबर है और 500 से कम है तो इस तरह से आप यहाँ पे some if के साथ greater than or less than का use कर सकते हैं उसके बाद next function जो मर पास में आ रहा है वो है some ifs का कि हम जमा करना चाहते हैं कि आपके पास बहुत सारे items हैं बहुत सारी entries हैं और उसके बाद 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 वो entries हो रही है जैसे आपके पास कोई product हो सकती है कोई आपके पास members है जो उसके बाद महीने में कई बार आपको payment submit करवा चुके हैं और हम चाहते हैं कि किसी एक नाम का यानि आपके पास 500 नाम हैं 200 नाम हैं यह बहुत सार नाम आपके पास हैं उन्हेंसे किसी एक item का या किसी एक name का हम total मालूम करना चाहते हैं तो उसके लिए हम sum if function का use करते हैं तो कैसे हमने use करना है हम यहाँ पे total में click करते हैं और इस तासे आपने data write कर लेना है और फिर हम type करेंगे is equal to and sum if पहले हमने sum if पढ़ा था फिर उसके बाद हम sum if के बारे में बात करना है बैके स्टार्ट करते हैं फिर उसके बाद आपने sum range देनी यहाँ पे कि आप किस value को जमा करना चाहते हैं यह हमारे पास values ने जिनकों sum करना चाहते हैं फिर उसके बाद आपने यहाँ पे कॉमा देना है और उसके बाद आपने वो criteria देना है जिस में से जिस item में से जिस नाम में से आपने किसे एक नाम का total मालूम करना है जैसे कि यह हमारे पास है तो उसके मालूम करना चाहते हैं इसमें अली का total तो उसके लिए हम क्या करिए यहां पर कॉमा दे ना है और उसके बाद पिर आपने वह सेल आ फेज़ करना है जहां पर आप नाम राइट करके अब उसका टोटन मॉलूम करने हैं जैसे के यह निमाला सेल और सके पूद आप डाकेट क्लोस करेंगे और जैसे हम एंटर जोब आ रहा है कि यहां पर कोई नाम नहीं लिखा हुआ है अब हमने अली का टोटल मालुं करना है था है यहां पर क्लिक करते हैं इसका राइफनस हम दे चुके जैसे अली type करके enter press करेंगे तो आप देखें यहां पे 600 आपके पास जवाब आ चुका है तो आप देख सकते हैं कि यहां पे अली हमारे पास यह देखे 100 और इसके बाद अली के साथ यह देखे 500 यह आड़ किया तो यह हो गया करने जा रहे हैं काउंटिफ कि हम गिनना चाहते हैं हम काउंट करना चाहते हैं तो उसके लिए हमने क्या करना है कि यहां पर हमने और इसे अबब हम करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है यहाँ पर तमाम उन वैलियोस को आपने यहाँ पर रेंज देनी है फिर यहाँ पर कॉमा टाइप करेंगे invert comma देंगे फिर उसके बाद greater than बड़ी हो या बराबर हो जाए 500 के invert comma close and back and close और उसके बाद जैसे हम interpreters करेंगे देखें मारपा चार ऐसी values हैं जो 500 या 500 से अबब हैं जैसे कि 1, 2, 3 और ये 4 अब उसके बाद ये तो था greater than के साथ उसके बाद less than के साथ अगर आप इसे use करना चाहते हैं तो फिर वो ही function नम जो sum के साथ हमने apply किया था वो यहाँ पर दोबार apply करेंगे is equal to और यहाँ पर type करेंगे count if bracket start करते हैं और फिर उसके बाद आपने यहाँ पर इसको range देनी है rain दिन के बाद यहाँ पर comma type करना है फिर shift के साथ inverted comma फिर इसके बाद less than is equal to और इसके बाद यहाँ पर value type करेंगे invert comma close and bracket close और enter पर इसकते हैं तब भी यह मरपा चार ही values हैं जो 500 के बराबर हैं या 500 से कम हैं जैसे 1, 2, 3 और यह 4 तो इस्ता से आप यहाँ पर count if का use कर सकते हैं और next function जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है count ifs count ifs function क्या काम करता है कि आपके पास दो columns के अंदर different data अगर write किया हुआ है तो उन दो columns के अंदर किसी एक title का किसी एक name को अगर हम सर्च करवाना चाहते हैं कितनी बार यहाँ पर add हुआ है तो उसके लिए हम यहाँ पर count ifs function का use करते हैं तो यहाँ पर function write करते हैं सबसे पहले is equal to write करेंगे और उसके बाद आपने यहाँ पर formula type करना है count ifs पर इसके bracket start करेंगे और उसके बाद आपने वो column select करना है जिस column के अंदर आपके groups बने हुए है फिर आपने comma type करना है invite comma type करेंगे और यहाँ पर हम क्या मालूम करना चाहते हैं कि evening के अंदर हमारे पास यहाँ पर graphis के कितने students हैं तो यहाँ मैंने type कर लिया evening और इसके बाद invite comma close and comma close करेंगे फिर उसके बाद आपने वो column select करना है जिस column के अंदर आपने courses दिये हुए है जैसे यह courses हमारे पास है फिर इसके बाद कॉमा टाइप करेंगे invite comma और किस course के बारे में आपने मालूम करना है यहाँ पर graphic के बारे में और इसके बाद invite comma close and bracket close करेंगे अब जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखें यहाँ पर graphics के आपके बाद दो स्टोंट से evening में एक यह मारे पास है और इसके बाद एक यह है अगर आप इस following आप कोई adding करना चाहते हैं जैसे आप मालूम करना चाहते या पर noon में keep currentlyigns की ormuş भालूब करना चाहते या पर उसके बाद आप यसमें office management की स्टोंट मालूम करना चाहते हैं तो आपने वहाँ पर click करना है जिस जगह अपने formula एड किया हुआ है और उसके बाद या तो वहाँ पर डबब क्लिक करेंगे या कीबोर्ड से F2 प्रेस करेंगे जैसे डबब क्लिक करेंगे तो फार्मला आपके पास यहाँ पर आइटिंग मूर्ड में आ जाएगा और यहाँ पर हम इसको स्लेट करके जाँ ग्राफिक लिकाओ यहाँ पर वो कोस टाइप करेंगे जो हम मालूम करना चाहते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख दिया Office Management और इसके बाद Office Management टाइप करने के बाद आपनी जैसे एंटर प्रेस के तो आप देखें Office Management का सरफ नोन में एक ही स्ट्रेंट है तो इस तरह से आप यहाँ पर किसी भी चीज़ की आप quantity मालू कर सकते हैं इस फार्मला के जरीए अगर आपके पास यहाँ पर यह तदार अगर सैंक्रों में है तो कितनी जल्दी हम result हासल कर सकते हैं इस एक function के जरीए और next function हम पढ़ने जा रहे हैं subtotal subtotal के function में हम बात करेंगे कि हमने filter के अंदर जो data हमारे पास हम write करते हैं या data के उपर हम filter apply करते हैं उसके अंदर अगर हम किसी भी एक value को किसी भी data को filterize करते हैं तो हम कहते हैं उसका total उसके साथ ही आ जाए वैसे जब भी हम यहां पर function apply करते हैं art is equal to write करके enter paste करते हैं तो यह देखे हमारे पास यहां पर यह किसाथ अपना 24,000 पे इसमें total आ रहा है अगर हम यहां पर apply करते हैं filter जैसे मैंने यहां पर click कर लिया filter और filter पर click करते हैं home पर click करने के बाद और यहां पर मैं select कर रहा हूँ कराची और ओके click करते हैं यहां पर total नहीं आ रहा हमारे पास यहां पर total नहीं आ रहा है अगर हम यहां पर click करते हैं lahore तो यह देखें lahore मारे पास दो मरतबा यहां पर आ रहा है मगर lahore का total यहां पर नीचे नहीं आ रहा है अगर हम overall select all पे click करते हैं तब इसका total आ रहा है तो हम चाहते हैं कि जब भी हम यहाँ पे किसी एक city को select करें तो उसका total भी हमारे पास आना चाहिए तो उसके लिए हम sub total का function use करते हैं तो किस तरह से होगा यह function सबसे पहले आपने यहाँ पे header को select करना है header को select करने के बाद आपने home tab पे click करने या फिर आप data पे click करेंगे और उसके बाद आपने चले जाना है यहाँ पर filter के उपर जैसे हम filter पे click करेंगे तो यह filter यहाँ पे apply हो जाएंगे अब उसके बाद नीचे वाले cell में आप click करेंगे तो आप देखें कि number 9 के उपर यहां पे sum आ रहा है यानि number 9 जो हमारे पास वो sum के लिए हम use करेंगे तो आपने number 9 पे कसर को लेके आना है आप सर्फ यहां पे 9 भी type कर सकते हैं उसके बाद आपने यहां पे tap का use करना है आपका यहां पे यहां पे 9 add हो जाएगा पर यहां पे कॉमा टाइप करेंगे कॉमा टाइप करने के बाद आपने उन तमाम values को amount को select कर लेना है जिसका आप total मालूम करना चाहते हैं और उसके बाद आपने bracket close करनी है और enter press करेंगे देखें 2,14,000 पे यहां पे total आ चुका है अब आप मालूम करना चाहते है रहमेर खान का total तो आप यहां पे click करते है click करने के बाद आपने अर्वाई के बेखें और रोटिफ क्लिक किया देखें 75,000 रुपीज़ आ रहा है और अगर हम मालूम करना चाहते हैं यहां पे मुलतान पे तो आप देखें पे टोटल आपके बाए शो हो रहा है तो इस ताद से सब टोल का फंक्शन यूज़ करके आप सिटी वाइज या एटम वाइज या नेम वाइज डाटा को अलग-अलग से सम करके उनका टोटल शो करवा सकते हैं उसके बाद नेक्स्ट कमार्ड हम पढ़ेंगे इसमें आटो सी सीरियल नमबर आपने किस तरह से एड़ करना है जैसे में पास यहां पर कुछ डाटा यहां पर राइट है अब मैं चाहता हूं कि जब भी यहां पर सीरियल नमबर खुद बाखुद आ जाए तो इसके लिए हमने क्या करना है कि यहां पर वन टाइप करेंगे उसके बाद य आप लिखेंगे इफ अगर इस blank खाली है खाली है कौन सा cell जो हमारे पास यहाँ पर F4 है F4 यानि के यह मारे पास जो अली वाला cell है यह F3 है और इसके नीचे वाला cell F4 है F4 जिसका cell address है हमारे पास यहाँ पर तो अगर हमारे पास F4 खाली है तो यहाँ पर बैकेट क्लोज करेंगे फिर आपने कॉमा देना है अगर F4 खाली है तो computer क्या करें? invite, close, space, invite, close, and comma कि अगर आपके पास F4 cell खाली है तो वो E4 को भी खाली चोड़ दे यहनि अगर अली के नीचे वाले cell के अंदर कोई data नहीं लिखा हुआ तो one के नीचे नीचे वाले cell के अंदर भी कोई number add ना हो अगर फर्स किजिए कि अली के नीचे वाले cell के अंदर कोई नाम लिखा हुआ है तो यहाँ पे वो A1 जो हमारे पास E3 है E3 में प्लस कर दे वो 1 को यानि एक और एक कितने हो जाएंगे दो तो यहां पर सीरिल नमबर 2 वो एड़ कर दे तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर E3 E3 में क्या है 1 लिखा हुआ है प्लस कर देंगे इसके 1 के साथ और बैकेट क्लोज करेंगे और E3 करेंगे देखें यहां पर आके पास कुछ भी नहीं लिखा तो इधर भी कुछ भी नहीं आ रहा तो यहां पर जैसे मैंने यहां पर टाइप कर लिया जहएद और E3 के तो यहां पर आटमेली 2 आ रहा है अब इसी फॉर्मले को हम नीचे तक ड्रैग कर देंगे ऐसे और इसके बाद हम यहां पर टाइप करते हैं जैसे मैंने ताहर लिखा मैंने यहां पर अनिल लिखा मैंने यहां पर माजर लिखा मैंने यहां पर महुन लिखा मैंने यहां पर राशन लिखा तो आप देखें यहाँ पे auto mailing number इसमें apply हो रहा है तो यह था auto serial number apply करने का तरीका कार और next function हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें rent between के बारे में कि rent between का formula हम किस तरह से use कर सकते हैं जैसे कि आपके पास यहाँ पे यह sheet मैंने create की वी है एक result card type है हम चाहते हैं कि यह हमारे पास students हैं और यह इनके subjects हैं तमाम students को हम pass करना चाहते हैं और तमाम students के number जो है वो 40 और 80 के दर्मयान आने चाहिए किसी students के number 40 से कम नहीं होनी चाहिए और किसी students के number 80 से अबब नहीं होनी चाहिए तो इसके लिए हमने क्या करना है कि हम तमाम cells को select करेंगे जिन cells के अंदर हम marks add करवाना चाहते हैं तो आपने इस ता से पहले इस ता से cell को select करना है तमाम cells को याद रखिए कि तमाम cells को पहले select करना है फिर उसके बाद is equal to write करना है और यहां पर type करेंगे rent between और इसके बाद bracket start करेंगे यहां पर आपने value type करनी है जैसे तमाम cells को marks देना चाहते है 40,80 हो सकता है 90 हो सकता है 70 हो सकता है आप इसमें कुछ भी add कर सकते हैं तो 40,80 मैंने कर लिया bracket close करेंगे और इसके बाद control के साथ control के साथ जैसे आप enter press करेंगे तो आप देखेंगे कि उन तमाम cells के अंदर numbers add हो चुकी हैं किसी भी strength के number 40 से कम नहीं है और किसी के 80 से अबब नहीं है तो इस तरह से आप यहां पे number generate कर सकते हैं किसी दो values के धर्मियान उसके बाद next function मैं बात करेंगे इसमें percentage के बारे में कि percentage आपने किस तरह से मालूम करनी है तो इसके लिए मैंने अलग से एक sheet यहां पे design की हुई है जैसे कि यहां पे आपको नदर आ रहा है कि data मैंने सारा यहां पे write किया हुआ है अब उससे पहले हमने क्या करने कि obtain marks यहां पे add कर लेते हैं अप्टेंड मार्क्स आड़ करने के लिए इन तमाम cell को आप select कर लें और इसके बाद home पे click करें और auto sum पे click करें और जैसे हम auto sum पे click करेंगे तो इन सब के obtain marks हमारे सामने आ जाएंगे अब percentage मालूम करने के लिए क्या करना है आपने is equal to write करते हैं और इसके बाद यहां पे obtain marks पे click करना है obtain marks को multiply करेंगे 100 के साथ और divide कर लेंगे हम इसे total marks के साथ जैसे total marks हमारे पार इसमें आ रहे हैं फर्स कीजिए कि 600 बेने कर दी और इसके बाद जैसे मैं एंटर प्रेस करेंगे तो यहां पे percentage आ चुकी है यहां पे click करते हैं क्लिक करने के बाद जैसे इसको drag करेंगे तो देखें नीचे तक तक तमाम strength की percentage यहां पे add हो चुकी है तो इसका से आप percentage का function भी use कर सकते हैं और next function हम बात करेंगे इसमें average के बारे में formula number 9 में हम बात करेंगे average के average आपने किस तरह से मालूम करनी है जैसे मेरे पास यहां पे dates हैं उसके बाद मैंने यहां पे सामने amount type की वी है कि यह हमारे पार date है इस date को इतनी earning हुई इस date को इतनी वी इसको इतनी हुई हमारे पास और यहां पे टोटल यह तुमारे पास एक अफ़ते का record है हम यह मालूम करना चाहते हैं कि per day यहां पे हम यहां पे average मालूम करना चाहते हैं कि अगर total मालूम करना चाहते हैं वह हम home पे click करके यहां पे auto sum करके enter price कर सकते हैं, 3800 इन्होंने छे दिन के अंदर earn की है अब मालुम करना चाहते हैं कि पर डे की अर्निंग कितनी होगी average मालुम करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है यहाँ फार्मॉला अप्लाई करेंगे is equal to and यहाँ पर write करेंगे average bracket start और उसके बाद आपने range देनी है यानि F3 से लेकर F8 तक close करेंगे और enter प्रेस करेंगे तो आप देखें यहाँ पर 633.33 हमारे पास per day की earning हुई तो इस तरह से यहाँ पर डे की average भी आप मालूम कर सकते हैं उसके बाद last function जो हमारे पास है वो trim का है कि आपने trim का function किस तरह से use करना है जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ data write किया हुआ है और इस data के अंदर मैंने extra space जान बूज कर add की हुई है जैसे falcon, excel academy के दिरम्यान space बहुत ज़ादा है, microsoft office के दिरम्यान space है, free online classes के दिरम्यान space है, तो extra space को remove करना चाहते हैं तो इसके लिए हम trim का function यूज करते हैं, आपने equal to write करना है, और यहाँ पर type करना है trim और उसके और bracket start और उस cell पर click करें यह cell के अंदर space आपको ज़्यादा लग रही है, words के दिरम्यान फिर packet close करेंगे और enter press करेंगे तो आप देखें, यहाँ पर यह space remove हो चुकी है असपर जैसे हम इसको drag करेंगे यहाँ पर click करते हुए, जैसे drag करेंगे तो देखें, तमाम letters के दिरम्यान, तमाम words के दिरम्यान जो extra space थी वो remove हो चुकी है इस तरह से, चंद एक click की मदद से आप extra space को remove कर सकते हैं तो यह था मेरा आज का lecture जिसमें मैंने आपको 10 important functions के बारे में पढ़ाया, उमीद है आज की इस lecture में बहुत कुछ new सेखने को मिला होगा, वीडियो अच्छी लगी है तो इसे like कीजिए और अपने दोस्तों साथ share कीजिए मिलते हम next lecture में तब तक के लिए good bye